दोस्तों VIKRAM SARABHAI SPACE CENTRE VSSC की तरफ से एक Permanent Job की रिक्रूटमेंट है। पूरा डिटेल में बताऊंगा कौन-कौन इसको अप्लाई कर सकते हैं और क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। जी हाँ गाइज, VIKRAM SARABHAI SPACE CENTRE की एक एग्जामिनेशन कैंसिल भी हुआ था, बट अभी उसका री एग्जामिनेशन डेट भी अनाउंस हो चुका है। अगर आप टेक्नीशियन बी के लिए अप्लाई किया था या फिर टेक्निकल असिस्टेंट के लिए अप्लाई किया था तो आप लोग के लिए एडमिट कार्ड अनाउंस हो चुका है और एक बार री एग्जामिनेशन हो रहा है और उसके लिए तैयारी कर रहे हो तो अच्छा से तैयारी करना और बहुत कम दिन बचा है। और सारे Study material मतलब प्रीवियस ईयर पेपर, VSSC की प्रीवियस ईयर पेपर मैंने पीडीएफ फाइल फॉर्मेट में दे रखा हूं विथ आंसर की। आपको आंसर की ढूंढना जरूरत नहीं पड़ेगा, बस आप उसको डाउनलोड करिए और आपकी जितना दिन भी आपकी बचा है उसको रिवीजन करिए, उस पेपर को रिवीजन करिए। हो सकता है उस पेपर से आपको रिपीट क्वेश्चन देखने मिल जाए। तो चलिए गाइज, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो नया एडवर्टाइजमेंट आया है वो किस पोस्ट के लिए आया है और कौन-कौन इसको अप्लाई कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगेगा लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया अब भी क्या अभी सब्सक्राइब कर लेना। देखिए गाइज, ये है VIKRAM SARABHAI SPACE CENTRE की ऑफिशियल Website। अगर आप इसकी करियर पोर्टल में आएंगे तो यहाँ पे देख सकते हो VSSC की जो पहले जो एग्जामिनेशन कैंसिल हुआ था उसका, आ, री एग्जामिनेशन कंडक्ट करने का एक नोटिस भी आ चुका है, यहाँ पे आप देख सकते हो। तो यहाँ से आप एडमिट कार्ड भी डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ पे अभी सर्वर डाउन चल रहा है तो आप लोग जरूर चेकआउट करिए, आपकी एडमिट कार्ड डाउनलोड, आ, मिल जाएगा। बट यहाँ पे एक नया एडवर्टाइजमेंट देख सकते हो, VIKRAM SARABHAI SPACE CENTRE VSSC recruitment RMT 328। यहाँ पे अगर आप क्लिक करेंगे तो एक नए एडवर्टाइजमेंट में पहुंच जाएंगे। चलिए मैं आपको उस एडवर्टाइजमेंट को दिखा देता हूं। ये है गाइज इसका official advertisement, government of India, department of space, VIKRAM SARABHAI SPACE CENTRE VSSC। तो यहां पे डेट देख सकते हो, 11/11 डेट में ये एडवर्टाइजमेंट आया है, 11/11/2023। और अगर हम इसकी ऑनलाइन डेट की बात करें कि कब से इसका ऑनलाइन शुरू हो रहा है तो यहां पे देख सकते हो 13/11 से इसका ऑनलाइन शुरू हो रहा है और कब तक यहां पे ऑनलाइन होगा, 27/11 तक आप इसको अप्लाई कर सकते हो गाइज। 27/11 तक, बहुत कम दिन बचा है, अभी भी आप अप्लाई कर सकते हो। ऑनलाइन शुरू हो चुका है और टेंटेटिव रिटन टेस्ट यहाँ पे Website में मेंशन किया जाएगा, ऐसे लिखा गया है। चलिए पहले पोस्ट डिटेल देख लेते हैं, किस पोस्ट के लिए यहाँ पे एप्लीकेशन आया है। Invitation for the application of following post. तो फॉलोइंग पोस्ट क्या है, पहले पोस्ट देख सकते हो, लाइट व्हीकल ड्राइवर ए।
तो यहाँ पे ड्राइवर के लिए रिक्रूटमेंट है। टोटल यहाँ पे देख सकते हो 9 पोस्ट है, 9 पोस्ट रखा गया है। बहुत अच्छे पोस्ट है, 9 पोस्ट भी बढ़िया है। अगर आप एलिजिबल हो तो इसको अप्लाई करना गाइज। अनरिजर्व के लिए 5 है, ओबीसी के लिए 2 है, एससी के लिए 1 है और ईडब्ल्यूएस के लिए 1 पोस्ट है। बट इसके लिए क्वालिफिकेशन, मिनिमम क्वालिफिकेशन तो 10वीं चाहिए, बट यहाँ पे 10वीं के साथ आपके पास यहाँ पे गाइज देख सकते हो हैवी व्हीकल, अ, ड्राइविंग लाइसेंस आपके पास चाहिए। यहाँ पे आप देख सकते हो LVD light motor vehicle driving licence आपके पास होना चाहिए। और विथ यहाँ पे 3 ईयर एक्सपीरियंस, 3 साल की एक्सपीरियंस मैंडेटरी है। Any other requirement of the motor vehicle act Kerala state should be meet within 3 months after the candidate joining post. तो कोई दिक्कत नहीं, आप ऑल इंडिया अप्लाई कर सकते हैं, जरूरी नहीं है कि केरला स्टूडेंट ही इसको अप्लाई कर सकते हैं। सेंट्रल गवर्नमेंट जॉब है तो central government all India candidate इसको अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे देख सकते हो वो लाइट मोटर व्हीकल ड्राइवर निकला था, यहाँ पे हैवी व्हीकल ड्राइवर है, यहाँ पे भी 9 पोस्ट रखा गया है। तो यहाँ पे भी आपके पास 10वीं क्वालिफिकेशन होना चाहिए, उसके साथ उसी तरह यहाँ पे 3 ईयर एक्सपीरियंस भी चाहिए गाइज। तो अगर आपके पास इतना क्वालिफिकेशन है तो आप इसको अप्लाई कर सकते हो। बेसिकली यहाँ पे जो रिक्रूटमेंट आया है 10वीं स्टूडेंट के लिए ही आया है, 10th और उसके साथ आपके पास लाइसेंस होना चाहिए। अगर आप लाइसेंस रखे हो तो आप इसको अप्लाई कर सकते हो। और इसकी जो एज लिमिट है गाइज बहुत अच्छा रखा गया है, अनरिजर्व कैंडिडेट के लिए 35 ईयर, मतलब 35 ईयर तक आप इसको अप्लाई कर सकते हो। और उसके साथ अगर आप एज रिलैक्सेशन लेना चाहते हो तो ओबीसी के लिए 3 ईयर, ओबीसी के लिए 3 ईयर, यहाँ पे एसटी के लिए 5, एससी एसटी के लिए 5 ईयर तक आप इसको एज रिलैक्सेशन लेके अप्लाई कर सकते हो। अप्रोक्सीमेटली सैलरी यहाँ पे मेंशन किया गया है 31,800 आपको अप्रोक्सीमेटली सैलरी मिल सकता है अगर आप इसको ज्वाइनिंग करते हो तो। सिलेक्शन प्रोसेस देख सकते हो 2 लेवल की होने वाला है। पहला लेवल में जो है वो रिटन टेस्ट होने वाला है, सेकंड लेवल जो है आपके पास स्किल टेस्ट होने वाला है। स्किल टेस्ट में क्या होगा, आप अगर आप, अ, ड्राइविंग लाइसेंस, अ, मतलब आपके पास ड्राइविंग ट्रेनिंग है तो आप, अ, ड्राइविंग मतलब आपको अपेयर करना होगा, तो वहां पे आपको स्किल टेस्ट उसी तरह देना होगा कि मतलब ड्राइविंग टेस्ट आपको लिया जाएगा। और रिटन टेस्ट से स्किल टेस्ट के लिए one is to ten student के लिए बुलाया जाएगा। One is to ten student, एक पोस्ट के लिए 10 स्टूडेंट, मतलब 9 दूने 18 पोस्ट है, तो 180 कैंडिडेट को बुलाया जाएगा स्किल टेस्ट के लिए। तो इतना याद रख लीजिए। रिटन टेस्ट में गाइस देख सकते हो 100, अ, आ, मतलब ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आने वाला है। पॉइंट टू फाइव मार्क में आपको मिल जाएगा नेगेटिव मार्किंग। रॉन्ग आंसर के लिए यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग भी मेंशन किया गया है। दो घंटे आपकी टाइम ड्यूरेशन होने वाला है। तो गाइज यहाँ पे पूरा सिलेबस मेंशन किया गया है। अगर आप एलिजिबल हो रहे हो तो ये सब डिटेल्स आप पढ़ सकते हो, उसके बाद इसको अप्लाई करना। और जैसे मैंने आपको बोला कि यहाँ पे 27 तारीख तक आपकी लास्ट डेट है, तो वहाँ उस डेट तक आप ज़रूर इसको अप्लाई कर लेना। लाइट एक्सपीरियंस है या ना है, आप एक बार कुछ ट्राई कर सकते हो एक्सपीरियंस के लिए। एक्सपीरियंस देख लीजिए, अगर आपके पास लीगल एक्सपीरियंस है तो आप इसको ज़रूर अप्लाई करिए, क्योंकि सबके पास लाइसेंस होता है। लाइट मोटर व्हीकल मतलब आपके पास कार ड्राइविंग लाइसेंस है तो आप इसको अप्लाई कर सकते हो। हैवी मोटर व्हीकल क्या है, अगर आपके पास ट्रक ट्रक चलाने का ड्राइविंग लाइसेंस है तो हैवी मोटर व्हीकल के लिए आप इसको अप्लाई कर सकती हो। तो ज़रूर कमेंट करना क्या आप इसको अप्लाई कर रहे हो, और अगर आपकी अभी टेक्नीशियन की एग्जाम है तो आप Study material भी डाउनलोड कर सकते हो। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक बाय बाय, जय हिंद।